स्टार्ट हो गया, ठीक है। मेहनत कर मेरे दोस्त, मेहनत कर मेरे दोस्त, क्योंकि लड़कियों के सपने में राजकुमार आते हैं, बेरोजगार नहीं। तो यही motivation के साथ आज हम अपना फ्रेजल वर्ब डे टेन का शुरुआत करते हैं। और मेहनत कर लो भाई, क्योंकि सपने में भी लड़कियों के राजकुमार ही आते हैं, चाहे लड़कों के सपने में भी राजकुमारी और परियां ही आती हैं। तो सभी के लिए भाई स्टार्ट करते हैं मेहनत, क्योंकि मेहनत का कोई सब्स्टिट्यूट नहीं होता है। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए हुए फ्रेजल वर्ब डे टेन की शुरुआत करते हैं। आज का फर्स्ट फ्रेजल वर्ब आपका रहा बिल्डअप। बिल्डअप का अर्थ होता है to develop, develop L O P, to develop and improve something, किसी चीज को बढ़ाना या बेहतर करना। बिल्ड अप मतलब किसी चीज को बढ़ाना, उन्नत करना भी इसे आप बोल सकते हैं या बेहतर करना भी बोल सकते हैं। बिल्ड अप, बिल्ड अप, इसका एग्जाम्पल से समझिए। Right now I am concentrating on building up my relation with my girl. Right now I am concentrating on building up my relation with my girl, building up my relation with my girl. अभी मैं अपने गर्लफ्रेंड के साथ अपने रिश्ते को बेहतर बनाने में केंद्रित हूं या ध्यान केंद्रित किया है। तो गर्ल का एक अर्थ गर्लफ्रेंड भी होता है, जैसे कि मैं पहले भी लेक्चर्स में बता चुका हूं। तो बिल्डअप मतलब किसी चीज को उन्नत करना, मेहनत करना, बेहतर करना या उसे मजबूत बनाने के सेंस में भी होता है। नेक्स्ट आइए, अगला फ्रेजल वर्ब आपका रहा बम। बम के साथ आप अराउंड लिख सकते हैं, अबाउट लिख सकते हैं, राउंड लिख सकते हैं। Bum about, bum around, bum round, तीनों का अर्थ एक ही होता है, समय बर्बाद करना या इधर उधर टहल के टाइम बर्बाद करना, टू वेस्ट टाइम, व्यर्थ में समय गंवाना, व्यर्थ में समय गंवाना। बम राउंड, बम अराउंड या बम अबाउट, तीनों एक ही अर्थ देते हैं। Example, please stop bumming around and do some work. Please stop bumming around and do some work, मतलब इधर उधर मतलब टाइम बर्बाद मत करो और कुछ काम करो, इधर उधर टाइम बर्बाद मत करो और कुछ काम करो। तो बम अराउंड, बम अबाउट या बम राउंड का अर्थ एक ही होता है, टाइम बर्बाद करना। नेक्स्ट है ये फ्रेजल वर्ब आपका है बम आउट। बम आउट मतलब होता है टू एनॉय और डिसअपॉइंट, किसी को निराश करे कर देना या परेशान कर देना, किसी को निराश या परेशान कर देना। Bum out, to annoy और disappoint someone, to annoy और डिसअपॉइंट समवन होना चाहिए, क्योंकि किसी व्यक्ति को निराश या परेशान कर देना, बम आउट। एग्जाम्पल समझिए, इसका एग्जाम्पल रहा, my girl girls friends rude words bummed me out, मतलब मेरी गर्लफ्रेंड के बदतमीजी वाले शब्दों ने मुझे निराश या परेशान कर दिया था। मेरे गर्लफ्रेंड के बदतमीजी वाले रूड वर्ड्स मतलब बदतमीजी वाले जो शब्द होते हैं, उसने मुझे निराश या परेशान कर दिया था। तो बम आउट मतलब निराश या परेशान कर देना। नेक्स्ट है bump into, bump in, bump into. यहाँ बम्प इनटू की जगह आप चाहें तो बम्प इन भी कर सकते हैं। बम्प इन, बम्प इनटू, जिसका एक और सिनोनिम मैंने भी लिख दिया है come across. Come across previous year में ज्यादा पूछा गया है, कम अक्रॉस जो है previous year में ज्यादा पूछा हुआ है। अचानक किसी से मिलना, किसी व्यक्ति या वस्तु से अचानक सामना होना या मिलना, बम मतलब सॉरी बम्प इनटू या इन, जिसे आप कम अक्रॉस भी बोल सकते हैं। Bump into, come across, bump in एक ही बात है। एग्जाम्पल देखिए, I bumped into Madhuri in a restaurant. I bump into Madhuri in a restaurant, मतलब एक रेस्टोरेंट में मैं माधुरी से अचानक मिला था। इसका शुद्ध उच्चारण रेस्टोरेंट होता है। रेस्टोरेंट हम लोग आम बोलचाल में बोल देते हैं इंडियन एक्सेंट में, लेकिन ब्रिटिश English का English जो एक्सेंट है वो कहता है रेस्टोरेंट। तो I bumped into Madhuri in a restaurant, मतलब एक रेस्टोरेंट में मैं माधुरी दीक्षित से अचानक मिला था। तो बम्प इनटू या कम अक्रॉस एक ही अर्थ देते हैं, अचानक किसी व्यक्ति वस्तु से मिलना या अचानक किसी से सामना हो जाना। नेक्स्ट, अगला फ्रेजल वर्ब आइए 95 है बम्प ऑफ। बम्प ऑफ का अर्थ होता है to kill, murder, to kill या मर्डर, हत्या करना, किसी का हत्या करना, बम्प ऑफ। एग्जाम्पल देखिए, dear if you cheat me I will bump you off. Dear if you cheat me I will bump you off, मतलब प्रिय यदि तुम मुझे धोखा दोगी तो मैं तुम्हारा खून कर दूंगा। प्रिय यदि तुम मुझे धोखा दोगी तो मैं तुम्हारा खून कर दूंगा। तो बम्प ऑफ मतलब किसी का खून करना। नेक्स्ट फ्रेजल वर्ब आइए 96, बंक ऑफ। ये तो सभी जानते हैं कि स्कूल लाइफ, कॉलेज लाइफ में कभी जब आप अचानक बीच में गायब हो जाते थे, स्कूल से भाग जाते थे, छुट्टी कर लेते थे, तो उसी को हम बंक ऑफ कहते हैं। तो बंक ऑफ मतलब स्कूल या ऑफिस से बिना बताए हुए छुट्टी कर लेना या भाग जाना, उसे हम बंक ऑफ कहते हैं। To stay away from school और ऑफिस विदाउट परमिशन, मतलब बिना अनुमति के जब हम किसी ऑफिस से या फिर मतलब जो है स्कूल से बिना अनुमति के जब हम भाग जाते हैं तो उसी को हम कहते हैं बंक ऑफ। स्कूल या कार से बिना इजाजत, इजाजत चले जाना, bunk off. Example, she was happy to bunk off work and be my date. She was happy to Bunk off work and be my date, मतलब अपने कार्य में बिना अनुमति के बाहर निकलने में खुश थी और मेरा डेट बनने में भी खुश थी। मतलब थोड़ा रोमांटिक रिलेशनशिप की बात हो रही है। नालायक गई थी ऑफिस, लेकिन बिना बॉस के परमिशन के बाहर निकल आई, अब मेरे साथ डेट पे जाने के लिए खुश थी। वही जो आजकल रोमांटिक डेट पे जाने की बात होती है उसी की बात हो रही है। तो बंक ऑफ मतलब बिना अनुमति के ऑफिस या मतलब स्कूल से बिना अनुमति के चले जाना। Next, buoy up. Buoy up मतलब मतलब ग्रो करना, किसी इंप्रूव करना, उत्थान करना जो है। B U O Y B U O Y U P F, buoy up मतलब टू अपलिफ्ट, उत्थान करना, तरक्की कराना, इस सेंस में कह सकते हैं। Example, information technology will buoy up the nation's economy. Information technology will buoy up the nation's economy, मतलब ये जो सूचना प्रौद्योगिकी है वो देश की अर्थव्यवस्था को उन्नत कर देगी, डेवलप कर देगी। तो बॉय अप मतलब डेवलप करना, उन्नत करना। टू अपलिफ्ट, अपलिफ्ट का भी अर्थ होता है उत्थान। नेक्स्ट है ये बर्नआउट। बर्नआउट का अर्थ होता है एग्जॉस्टेड। इसको हम टू बिकम टायर्ड कहिए या फिर एग्जॉस्टेड कहिए, एक ही बात है। बर्न आउट मतलब पूरी तरह से थक जाना, डेड टायर्ड भी जिसे कहते हैं, थक जाना। Example, stop working so hard you will burn yourself out. Stop working so hard you will burn yourself out. उतना कठोर परिश्रम करना रुक, रुक जाओ, रुक जाओ, उतना कठोर परिश्रम मत करो, तुम थक जाओगे। रुक जाओ, उतना कठोर परिश्रम मत करो, तुम थक जाओगे। तो बर्न आउट मतलब थक जाना, बहुत ज्यादा थक जाने के सेंस में होता है। नेक्स्ट आइए बस्ट इन या इनटू। बहुत बार ये previous year में आ चुका है। जितने भी फ्रेजल वर्ब हम कर रहे हैं इसमें सबसे ज्यादा बस्ट इन या इनटू आया है। मेनली एग्जाम में बस्ट इनटू आता है, इन बहुत ही रेयर ही दिखता है। Burst into, to enter a place suddenly और सडनली स्टार्ट क्राइंग, लाफिंग एक्सेट्रा। अचानक किसी जगह घुस जाना, बिना अनुमति के किसी जगह पे घुस जाना, या अचानक रोना या हंसना शुरू कर देना, उसी को कहते हैं बस्ट इनटू। एग्जाम्पल समझिए, She burst into tear after hearing no. She burst into tears after hearing no. मतलब ना सुनने के बाद वो अचानक रोने लगी थी। जैसे किसी ने कहा I love you, तो सामने वाले ने कहा no but I don't love you, तो after that she burst into tears, उसके बाद वह फूट फूट कर रोने लगी थी। तो बस्ट इनटू मतलब अचानक किसी घर और में घुस जाना बिना अनुमति के, या हंसना या रोना शुरू कर देना। Next, burst out. Burst out का अर्थ होती है बिना सोचे समझे बोल देना, अचानक बिना सोचे समझे बोलने को कहते हैं burst out. To suddenly say something loudly, मतलब बिना सोचे समझे जोर से जब हम कुछ बोल देते हैं उसी को कहते हैं बस्ट आउट, अचानक जोर से बोलना। एग्जाम्पल, एग्जाम्पल बहुत ही फनी बनाया आपके लिए, इसे ऐसे बोला गया होगा, I love you she burst out, मतलब उसने अचानक जोर से बोला था आई लव यू, उसने अचानक जोर से बोला था आई लव यू। तो बस्ट आउट का अर्थ होता है अचानक जोर से बोलना बिना सोचे समझे। तो देखते देखते देख रहे हैं हंड्रेड फ्रेजल वर्ब पे हम पहुंच गए हैं डे टेंथ में। तो इसी तरह से जितने भी इंपॉर्टेंट फ्रेजल वर्ब्स हैं वो आपको मिलते रहेंगे, तो आप इस क्लास को मिस मत करिए और इसे नोट डाउन जरूर कर लीजिएगा। और मुझे बहुत खुशी हो रही है कि बहुत सारे स्टूडेंट जो ऑफलाइन के हैं उन लोगों ने भी आज मुझे एक दो स्टूडेंट ने दिखाया कि उस, उन्होंने इसे नोट करके अच्छे से लिख लिया है। तो ये अच्छी बात है, आप भी इसे नोट कर लिया कीजिए और लर्न कर जाया करें, क्योंकि ये सारे फ्रेजल वर्ब एग्जाम ओरिएंटेड है, या तो एग्जाम में आ चुके हैं या तो मोस्ट प्रोबेबल है, तो इसे लर्न कर लीजिए। तो कल मिलते हैं डे इलेवन के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।